जहिन वंदे मात्रम जहिन दोस्तो मैं मंगेश पवार पवार मिल्ट्री अक्याडमी के यूटूब चानल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ जैसे कि दोस्तो अब आने वाली 25 तारिक को इंडेन आर्मी की एक्जाम है दोस्तो तो इस एक्जाम को ध्यान में रखते हुए हम हमारे यूटूब चानल पर GKRGS का एक सूपर 30 की सेरीज हमने जारी रखे है दोस्तो तो इस सेरीज के अभी तक हमने 5 पार्ट मैं आपको करव याने इंडियन आर्मी के जो इसके पहले एक्जाम हुएे है दोस्तो उन एक्जाम में जो कोफेन है विसमें आपको अब यह शेयर जरूर कर देना ज्यादा से ज्यादा तुम अगर सब्सक्राइब करोंगे लाइक करोंगे दोस्तों तो मुझे भी एक जुनून मिलेंगा मैं आपके लिए और इसे भी बड़या बड़या कोश्चन लाओंगा दोस्तों ताकि आपका इंडियन आर्मी में सेलेक्शन हो ठीक है दोश्टो, तो जैसा कि हम देख सकते हो, पहले हम JK के?, 15 कोस्टों दोश्टों ठीक है? तो आपके सामने ये question नमबर 1 आ गया है, question नमबर 1 एक है दोश्टो, विश्व स्वास्त दिश्व कब मनाया जाता है दोश्टों, ठीक है, 7 अपरेल, 7 में, 1 अपरेल या 1 में को तो आप सभी को पता होगा दोस्तो कि विश्व स्वास्त दिवस जो रहता है दोस्तो वो 7 अपरेल को मनाया जाता है दोस्तो कब मनाया जाता है 7 अपरेल को option number सही है दोस्तो ठीक है Next question gym carbet national park डैस डैस जगम में स्तीत है दोस्तो तो जल्दी से इसका सही जवाब दो उत्तर प्रदेश जारखंड चतिसगड या उत्तराखंड तो जिम कारवेट नेशनल पार्क आप सभी को पताओंगा दोस्तो कि यह उत्तराखंड में स्तीत है दोस्तो कहां पर स्तीत है उत्तराखंड किसी भी कारखाने में रोजगार के लिए नियूनतम आयू क्या है किसी भी कारखाने में रोजगार के लिए नियूनतम आयू क्या है दोस्तों 12 वर्ष 17 वर्ष 16 या 18 वर्ष तो जल्दी से इसका जवाब दोस्तों आप सभी को पता होंगा कि अगर हम कारखाने में कोई भी या बच्चा या काम करता है दोस्तो तो उसकी न्यूनतम आयू होनी चाहिए तो उसकी न्यूनतम आयू दोस्तो आप सभी को पताऊंगा इसे कम उमर का बच्चा किसी भी कारकाने में काम कर रहा हो तो उसको बाल को गुनेगार की उस पर केस लग सकती है दोस्तो नेक्स्ट कोश्चन राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है राश्ट्रपती, उपराश्ट्रपती, प्रदानमंत्री या स्पिकर तो आप सभी को पता होंगा दोस्तों के राज्यसभा की जो बैठक रहते है उसकी अध्यक्षता दोस्तों उपराश्ट्रपति करता है दोस्तों कौन करता है उपराश्ट्रपति नेक्स्ट गोस्चन भारत का हलका लड़ा को युमान है दोस्तों चेतक तेजस रुद्र या घुरू तो जल्दी से इसका जवाब दो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि भारत का जो हलका लड़ा को मिट्टी को ड्यास ड्यास मिट्टी को रेगूर मिट्टी भी कहते हैं दोस्तो जलोट काली बालू या पठाठी तो आप दोस्तो आपको बता दुमें के जो काली मिट्टी रहते हैं दोस्तो इस काली मिट्टी को भी रेगूर मिट्टी भी कहा जाता हैं दोस्तो ठीके प्रदान मंतरी बनने के लिए न्यूनतम आयो कितनी होती है 21 वर्ष 25 वर्ष 30 वर्ष या 35 वर्ष तो आप सभी को पता होंगा दोस्तो के जो भारत का प्रदान मंतरी ये लोकसभास से चुने जाते है दोस्तो ठीक है और उनकी जो आयो है दोस्तो ये 25 वर्ष होनी चाहिए दो हुआ दोस्तो ठीक है अमर कंटक की पाहडियों से सयादरी की पाहडियों से मेकल की पाहडियों से या निलगिरी की पाहडियों से तो आप सभी को बता दू दोस्तो कि जो अम याने नर्मदा नदी है दोस्तो इस नर्मदा नदी का जो उदगम सतल है दोस्तो वह अमर कंटक की पाहडियों से हुआ है दोस्तों कहां से हुआ है अमरकंटक की पाहडियों से ठीक है दोस्तों अगर आपको एक कोश्चन अच्चे लग रहे है दोस्तों तो मेरे चानल को प्लीज और प्लीज सस्क्राइब जरूर कर देना दोस्तों और लाइक कर देना दोस्तों ठीक है हमा अमारा प्रस्न है खाल्चा की स्थापना किस निकिती? तो खाल्चा की स्थापना दोस्तो गुरु साफने गुरुस्गोविनदस निकिती दोस्तो अप्शे नमबर A ह Marriage निम्न लिकित में से कौन नोबल गेस नहीं है? हिलिय म, जेनिय म, रेडिय CB या नियोन तो दोस्तो जो हिलियम है यह भी nobel gas है दोस्तो जेनियम भी nobel gas है और नियोन भी nobel gas है दोस्तो लेकिन जो radium है यह nobel gas नहीं है दोस्तो option number C next question हमारा मीठे आलू का संशोधन है मीठे आलू का संशोधन है पत्ती, जड, स्टेम या फुलदार अक्ष दोस्तो तो आप सभी को पता होंगा कि जो मीठे आलू का संशोधन है दोस्तो इसका अप्षिन नमबर बी जड सही है दोस्तो मिठे आलु का जड़ का संशोद नहीं दोस्तो है Next question मसूडों से रख्तस्त्राव किस विटामिन की कमी से होता है तो आप सभी को पताओंगा दोस्तो के विटामिन C की वज़े से दोस्तो विटामिन C की वज़े से Sorry दोस्तो मसूडों से रक्तस्त्राव किस विटामिन की कमी से होता है तो विटामिन C की कमी से मसूडों से रक्तस्त्राव होता है दोस्तो ठीक है हमारा नेक्स्ट कोश्चन लोकमान्य के नाम से किसे जाना जाता है दोस्त लोकमान्य के नाम से किसे जाना जाता है बाल गंगादर तिलग दोस्तो ठीक है नेक्स्ट कोश्चन मानचित्र का अद्धियन ड्याश ड्याश कहलाता है सुलेक, भुगोल, भुविग्यान या मानचित्र कहला दोस्तो ठीक है तो आप सभी को बता दो दोस्तो में कि मानचित्र का अध्ययन भूगोल करलाता है दूस्तू अगर अप्षन में भूगोल नहीं रहा दूस्तू ठीक है अगर अप्षन में भूगोल नहीं रहता है तो कार्टोग्राफी इसका सही जवाब होंगा दूस्तू ठीक है क्या सही जवाब होंगा कार्टोग्राफी हमारा जीके का लास्ट कोस्चन भगत सिहां और उनके सातियोंने बदला लेने के लिए ब्रिटिस अप्सर जौन सांडरन को क्यों मारा डाला दोस्तो ठीक है अप्सर नमबर राम प्रसाद विश्मिल के हत्या के कारण चोरा चोरी कांड के ग्रामीनों की मोद के कारण दोस्तो लाला लाश्पत राय के हत्या के कारण या जलिया वाला बाग हत्या कांड के कारण दोस्तो तो आप सभी को पताऊंगा दोस्तो कि लाला लाश्पत की हत्या के कारण दोस्तों अप्शन नूमबर सी सही है लाला लाश्पतराय की हत्या के कारण ठीक है तो यहां पर दोस्तों हमारे जो जीके के 15 कोस्चन थे वो पूर्य हो गए है मुझे कमेंट करकर जरूर बताना कि आपके कितने कोस्चन सही है दोस्तों जो इसके पहले मैं बच्चे को पढ़ाता हूं दोस्तों तो तबी से मुझे अच्छी तरह से इंडियन आर्मी की जो एक्जाम है इसमें किस तरह के कोस्चन पूछी जाते है सब पता है दोस्तों तो मैं आपको बता दू इंडियन आर्मी में ज्यादा अतर बार बार वही कोस्चन रिपीर मैं करवा रहा हूं दोस्तों इसिए सिरीज है तो इसमें 30 questions मैं करवाता हूं जिके और जीयसnya के तो यह question आने वालीquisite exam में आने प्रहुत बहुत और बहुत चाहने हैं दोश्तों इसलिए मैं बोलता हूं कि मैं जो फैश्रीज करवा आएंगे आएंगे दोस्तो अगर इन में से आपका 5 question भी अगर exam में आते हैं ठीक है मैं सिर्फ 5 question बोल रहा हूं दोस्तो तो आपका merit में आने के chance बहुत है क्योंकि दोस्तो में आप एक एक अंक से कम अगर एक अंका आपको कम पढ़ गया तो आप मिरिट से बाहर हो जाओंगे तो आपका selection इंडेन आर्मी में नहीं होगा इसलिए इन question को ignore ना किया करो दोस्तो मैं बाकी की तरह कुछ फालतों का आपको नहीं पढ़ाता हूं जो आपके काम का मैं पढ़ाता हूं दोस्तो तो इसलिए कह रहा हूं कि मेरे चानल को subscribe, like और share जरूर कर देना दोस्तो ताकि आने वाले इंडेन आर्मी की जो भी अपडेट होगी जो भी रैलियो की अपडेट होगी दोस्तो और जो भी आपके लिए exam के लिए सही होगा मैं वहीं आपको कि बल्ब में कौन सी गयस भरी होती है दोस्तो ओर्गन हाइड्रोजन नाइट्रोजन या टंगस्टन तो जल्दी से इसका सही जवाब दोस्तो आप सभी को पता होंगा दोस्तो जो बल्ब है इसमें ओर्गन रहता है दोस्तो क्या भरी होती है दोस्तो इसमें बल्ब में कौन स रासाइनिक सुत्र क्या है येन्य 2 CO3 येन्य येच CO3 येन्य CEL येन्य OH तो आप सभी को पता होंगा दोस्तों कि जो बेकिंग सोड़ा है इस बेकिंग सोड़े का जो रासाइनिक सुत्र है दोस्तों वो रासाइनिक सुत्र होगा यह निए यह ज़िए यह सीओ थुट्री ठीक है मुझे कमेंड करकर जरूरू बताना दोस्तों कि आपके कितने कोश्चन सही आ रहे है प्राथमिक रंग से रंग कौन से है दोस्तों तो नीला पिला बेंगनी पिला लाल नारंगी हरा पिला लाल या लाल नेला हरा तो आप सभी को बता दो दोस्तो के जो प्राथमिक रंग है ये प्राथमिक रंग लाल निला और हरा है दोस्तो कौन सा है लाल निला हरा अगर ये दोस्तो रहे प्राथमिक रंग अगर चितरकला में प्राथमिक रंग आपसे पूछे जाए तो लाल निला और पिला होंगा दो अगर आपको प्राथमिक रंग पुछे जाए तो लाल निला पुछे जाए तो लाल निला और पिला दोस्तो लाल निला और पिला ठीक है अमारा नेक्स्ट कोस्टन नाभी किया सल्लयन का उदारन है बायो गैस हाइड्रोजन बम बिजली या कुरुशी तो जल्दी से इसका सही जवाब दो दोस्तो नाभी किया सल्लयन का उदारन है हाइड्रोजन बम दोस्तो क्या हाइड्रोजन बम ठीक है next question दोस्तो कौन सी धातु कम्रे के ताप पर द्रव आवस्ता में पाई जाती है कौन सी धातु कम्रे के ताप पर द्रव आवस्ता में पाई जाती है लोहा, चांदी, पारा या सोडियम तो जल्दी से इसका सही जवाब दो दोस्तो जो पारा है दोस्तो इसका सही जवाब होगा दोस्तो कौनसी धातू? पारा धातू कम्बरे के ताप पर दरवव अवस्ता में पाई जाती है दोस्तो ठीक है? नेक्स्ट कोस्चन गाडी चालक के बगल में कौन सा दर्पन लगा होता है? उत्तल, अउतल, सम्तल या बेलना कर तो आप सबी को पता होँगा दोस्तो इसका सही जवाब है उत्तल दर्पन दोस्तो ठीक है? गाडी चालक के बगल में कौन सा दर्पन लगा होता है दोस्तो? उत्तल दर्पन हमारा नेक्स्ट कोस्चन सोनार शब्द का अभिप्रायर ड्याश ड्याश है दोस्तो धोनी निट्रलाइजेशन और रेंजिंग धोनी मार्ग निर्देशन और पहुचाना धोनी मार्ग निर्देशन और रेंजिंग धोनी निट्रलाइजेशन और पहुचाना दोस्तो ठीक है तो जल्दी से इसका सही जवाब दो ये question थोड़ा सा आपको अलग लगेंगा दोस्तो तो इसका सही जवाब होगा क्योंकि ये question बहुत एक दो question इंडियन आर्मी में मैं आपको बता दो दोस्तो क्या heart पूछे जाते तो शायद ये heart level का question आपको लग रहा होगा दोस्त ठीक है तो सोनार शब्द का अभिवप्राय दोस्तो है दोनिम मार्ग निर्देशन और रेंजिंग दोस्तो ठीक है हमारा next question साधारन नमक का रासाइनिक नाम क्या है sodium oxide, sodium chloride, sodium hydroxide या sodium bicarbonate ठीक है दोस्तो जल्दी से इसका सही जाब दोस्तो आप सभी को पता होगा कि साधारन नमक जिसका रासानिक सुत्र ये नियसल है दोस्तो उसका रासानिक नाम क्या है तो इसका रासानिक नाम आप सभी को पता होगा जल्दी से जाब दोस्तो इसका sodium chloride दोस्तो ठीक है रासानिक नाम इसका sodium chloride दोस्तो रासानिक सुत्र होगा इसका इन्यस सील दोस्तो याद रखना साधारन नमक का रासानिक सुत्र आपको बहुत बार एक्जाम में पुछा गया है दोस्तो तो इसका रासानिक सुत्र होगा इन्यस सील और इसका रासानिक जो नाम है वो सोडियम क्लोराइड दोस्तो ठी नेक्स्ट कोश्चन निम्न में से सोडियम का प्रतिक है तो आप सभी को पता होगा दोस्तों कि जो सोडियम है सोडियम का प्रतिक क्या है तो सोडियम का प्रतिक दोस्तों यह यह अप्शन नमबर डी इस करेट का अंसर दोस्तों ठीक है नेक्स्ट कोश्चन तोचा का रंग किस से बना होता है गोबर, मेला निन, चाय या साबुन तो जल्दी से इसका जवाब दो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि तोचा का रंग दोस्तों मेला निन से बना होता है किस से बना होता है मेला निन से ठीक है निम्न में से मानव निर्मित नहीं है ट्रेन, कुत्रिम रबड, केसर इन में से कोई ने ट्रेन तो मानव निर्मित है दोस्तो रबड भी मानव निर्मित है लेकिन आप सभी को पता होगा दोस्तो कि जो केसर है ये मानव निर्मित नहीं है दोस्तो ये नहीं सरगी कहीं, ठीक है Next दोस्तो Electromagnet डाश डाश से बनता है जस्ता, तामबा, नर्म लोहा तो आप सभी को पताऊगा दोस्तो कि इसका सही जाब होंगा नर्म लोहा दोस्तो Electromagnet नर्म लोहा से बनता है किस से, नर्म लोहा से ठीक है हमारा Next question डायनेमो यांत्रिक उर्जा को किस उर्जा में बदलता है प्रकास उर्जा विद्यूत उर्जा सवर उर्जा या इन में से कोई नहीं तो जल्दी से इसका सही जवाब दो दोस्तो जो डायनोमो है दोस्तो यांत्रिक उर्जा को विद्यूत उर्जा में बदलता है दोस्तो कि कितने लिटर एक गेलन के बरावर होते हैं दोस्तो तो यह लगबग जो चार पॉक्ड पासी parse टेंे लिटर करेक्ट अंसर नहीं है 4.546 लिटर एक गेलन के बराबर होता है दोस्तों यह इसके आसपास ही रहता है क्योंकि एक्जाम में इस ऐसे अप्षिन दिये गए थे दोस्तों इस वज़े से एक्जाम में करेक्ट आंसर नहीं दिया गया था तो 4.546 के आसपास रहता है इसलिए हमारा सही जवाब होगा अफ्षिन नमब्र B 4.546 छी ठीक है दोस्तों और हमारा अभी लास्ट कोशिन ठीक है यह जिसका लास्ट कोशिन है दोस्तों सामन निविध्यान का तो हम देखेंगे एक कोशिन देखने से पहले आप सभी से मेरा एक बार निवेदान है दोस्तों की चैनल को लाइक, ट्वाइब और शेर ज़रूर कर देना और इन कोश्व्यन को इगनोरना करें दोस्तों क्योंकि बहुत चांसद आने वाली एक्जाम में कोश्व्यन पूचे जाएंगे ठीक है तो जैसे कहम देखेंगे अब लास्ट कोश्यन हमारा एक परमानों के नाविक डाश डाश होते दोस्तो केवल न्यूट्रोन इलेक्ट्रोन और न्यूट्रोन प्रोट्रोन और न्यूट्रोन दोस्तो इलेक्ट्रोन और प्रोट्रोन दोस्तो तो इसका सही जवाब होगा दोस्तो प्रोट्रोन और न्यूट्रोन एक परमानों के नाविक में क्या होते हैं दोस्तो प्रोट्रान और न्यूट्रान दोस्तो ठीक है अप्शन नमबर C दोस्तो इसका क्योंकि जो परमानों रहता है दोस्तो इसके नाविक में प्रोट्रान और न्यूट्रान ठीके दोस्तो अगर मैंने यह जो question आपको मैंने स्वाल किये करवाये दोस्तो अगर इसमें से आपके कितने question सही आई है और कितने गलत आई है यह मुझे comment करकर जरूर बताना दोस्तो ठीके इससे कि आपको यह पता चलेंगा कि आपके तयारी किस तरह से चल रहे दोस्तो और आप कहां पर याने आपकी पड़ाई कमजोर है यह भी आपको इससे ही पता चलेंगा क्योंकि एक कोश्चन है दोस्तों जो ओल्ड आर्मी एक्जाम में पूछे गए दोस्तों इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि इन कोश्चन को इग्नूर ना करो अच्छी तरह से इनको मंदित हर जो भी एक्जाम की डेट होगी दोस्तों जो भी एक्जाम के बारे में जानकारी मिलेंगी जैसे की आर्मी की रैली के बारे में जानकारी मिलेंगी वो सबी के लिए मैं आपको सबसे पहले अपडेट करता रहूंगा दोस्तों तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब् झाल झाल